नमस्कार दोस्तों, आज का वीडियो ऐसे प्लांट्स के ऊपर है जो कि बहुत आसानी से लग सकते हैं। आप किसी भी समय इन प्लांट को बड़े प्यार से लगा सकते हैं। आपके गार्डन में कभी भी प्लांट की कमी नहीं होगी। पहला जो प्लांट है ये है वॉन्डरिंग ज्यू। छोटे छोटे होल्स करके छोटी छोटी कटिंग के द्वारा आप इस प्लांट को लगा सकते हैं। किसी भी हैंगिंग पॉट में अगर आप इसको लगाते हैं तो ये प्लांट बहुत ईजीली से चल जाता है। ये इंडोर प्लांट है, ज़्यादा तेज़ सनलाइट में इसको नहीं रखना है क्योंकि इसकी पत्तियाँ जो है जलना शुरू हो जाती है। दूसरा जो मैं प्लांट बताऊंगी वो है सदाबहार का प्लांट। सदाबहार यानी कि आप जानते ही हैं बारह महीने ये प्लांट आपके गार्डन में हमेशा रहता है। एक बार लगाने के बाद और भी इसके प्लांट्स अपने आप बन जाते हैं, तैयार कर सकते हैं। तीसरा जो प्लांट है वो है लाजवंती का प्लांट, जिसे टच मी नॉट भी कहते हैं। उसके मैंने बहुत सारे सीड्स ग्रो किए थे और अनलिमिटेड मुझे इसके प्लांट्स तैयार हो गए। तो इस तरीके से अगर आपके पास सीड्स हैं तो आप सीड्स ग्रो कर सकते हैं। इस समय आसानी से ग्रो हो जाएंगे इसके। जितने भी प्लांट्स हैं अभी ये मैं इनको रिपोर्ट करूंगी क्योंकि यहाँ पर एक साथ इतने सारे सीड्स हो गए, इतने सारे बेबी प्लांट्स हो गए हैं कि इनकी ग्रोथ आसानी से नहीं हो पाएगी। तो ये इनको सेपरेट करना बहुत ज़रूरी हो जाता है। तो देखिए मैंने किस तरीके से अपने गार्डन के लिए बहुत सारे प्लांट जो है मैं तैयार कर लेती हूँ। इसके बाद जो प्लांट है वो है नंबर चार पे अजवाइन का प्लांट। अजवाइन का जो प्लांट होता है उसमें बहुत अच्छी सी भीनी भीनी खुशबू आती है अजवाइन की तरह। अजवाइन इसमें नहीं लगते हैं, वो ये प्लांट नहीं है, बल्कि वो अजवाइन है जिसमें बहुत ही सुंदर सुंदर से पत्ते होते हैं और थोड़े गुदगुदे होते हैं। इसे ज़्यादा पानी की ज़रूरत नहीं होती है। कभी भी किसी भी समय आप इस प्लांट को लगा सकते हैं। अभी ऐसा टाइम है कि ये प्लांट जो है ग्रो कर जाता है। छोटी सी कटिंग भी अगर आप इस प्लांट की अभी लगाते हैं तो बहुत आसानी से इसकी कटिंग लग जाती है। देखिए कितने प्लांट मैंने तैयार किए हैं। इसके बाद मैं आपको जो ये प्लांट बताऊंगी ये है साइकस प्लांट, साइकस पाम, यानी कि एक पाम है, एयर प्योरीफाई प्लांट है। लेकिन ये प्लांट जो बहुत महंगा मिलता है। मैंने ये प्लांट एक पत्ती से ग्रो किया है और ये बल्ब वाला प्लांट है। इस प्लांट को करीबन एक से डेढ़ साल हो गया। इसकी ग्रोथ बहुत, ये मान लीजिए आप, अगर ये प्लांट बड़ा होता है तो बहुत तेज़ी से ग्रो करता है, लेकिन जब हम एक लीफ लगाते हैं ना तो लीफ से थोड़ा सा टाइम लगता है, लेकिन ये प्लांट तैयार हो जाता है। नर्सरी से अगर आप इस प्लांट को लाते हैं तो ये प्लांट बहुत ज़्यादा महंगा मिलता है। तो इसीलिए आप कोशिश करें कि आप इसको अपने आप तैयार करें, ये आसानी से तैयार हो जाता है। थोड़े से पेशेंस की ज़रूरत होती है तो आपके गार्डन में ऐसे ही प्लांट हमेशा तैयार होते रहते हैं। तो इस तरीके से छोटी छोटी चीज़ों के साथ आप अपने गार्डन को हरा भरा रख सकते हैं। तो आज मैंने देखिए अपने इस प्लांट को जो लीफ से तैयार हो गया था इसको रिपोर्ट भी कर लिया है और अभी देखिए इसमें तीन लीफ है और जो इसकी लीफ होती है उसके नोक में जो है हल्के से कांटे होते हैं। यह है कॉपर लीफ प्लांट।
कॉपर लीफ प्लांट जो होता है, बहुत ही सुंदर और अट्रैक्टिव लीफ वाला प्लांट होता है। इसकी ग्रीनरी इतनी अच्छी होती है और जिगजैग इसकी जो लीव्स होती हैं, उसकी साइड में थोड़ा सा कट लगा होता है। और इसके बाद जो मैं क्या करूँगी, इसकी सारी जितनी भी एक्स्ट्रा रूट्स हैं उनको कट कर दूँगी, फिर इसको रिपोर्ट करूँगी। इसके बाद है कोलियस। कोलियस ये देखिए पैरेट कलर वाला है, लाइट ग्रीन वाला, बहुत ही सुंदर प्लांट है ये कोलियस का। आप इसको कटिंग से ग्रो कीजिए। मैंने तो ये कटिंग से ऑलरेडी ग्रो किया है, तो आज मैं इसकी रिपोर्टिंग कर रही हूँ जो कि मैं आपके साथ शेयर कर रही हूँ। तो इस तरीके से आप कटिंग से जब प्लांट तैयार करते हैं, उसको रिपोर्ट करते हैं, तो आपके पास एक बहुत ही सुंदर सा प्लांट तैयार हो जाता है। इसके बाद देखिए बहुत ही प्यारा सा प्लांट है और बहुत ही अच्छी सी, जिसे हम कह सकते हैं एक घास होती है, वो है मॉस रोज, यानी कि जिसे हम नाइन ओ क्लॉक भी कहते हैं। जैसे ही सुबह सूरज की रोशनी निकलती है तो ये इसके फूल जो हैं बहुत ही अच्छे लगते हैं और एकदम से खिलना शुरू हो जाते हैं। तो मैंने यहाँ पर देखिए तीन तरीके के पौचुलिका लिए हैं। आपके पास जो भी आप लीजिए, अगर आपके आस पड़ोस में ये लगे हैं तो आप उनकी छोटी सी कटिंग ले लीजिए। कटिंग लेने के बाद आप जब पॉट में मिट्टी भरते हैं तो उसको हल्का सा पहले मॉइस्ट कर लें। मॉइस्ट करने के बाद सारी कटिंग्स को आप धीरे धीरे करके लगा लीजिए। एक बात का और ध्यान रखें, जब आप कटिंग लगाते हैं तो इन्हें थोड़ा नज़दीक नज़दीक लगाइए, जिससे आपका पॉट थोड़ा सा भरा हुआ दिखे और जब ये हैंग करे और इसमें फ्लावर आए तो ये सुंदर लगे। इसके बाद ये है बैम्बू पाम। बैम्बू पाम मेरे पास ये प्लांट दो साल का हो गया है। देखिए अभी इसमें बल्ब बनना स्टार्ट हो गए हैं और अलग से आप ये जो देख रहे हैं ना, ये अलग से आ रहा है। तो मैंने सोचा कि मैं इसको देखती हूँ, अलग ट्राई करती हूँ लगा के। तो देखिए मैंने इस तरीके से निकाल लिया, इसमें रूट्स भी है। मैंने क्या किया, इसमें एप्सम सॉल्ट और फंगी साइड का घोल बनाकर थोड़ी सी देर के लिए उसमें इसको छोड़ दिया है। यहाँ पर मैंने इसकी मिट्टी बिल्कुल प्योर मिट्टी है, उस मिट्टी में मैंने कुछ भी ऐड नहीं किया है। तो आप देख पा रहे हो, अब मैं इसको इस घोल में से निकाल कर इसकी जो है मिट्टी के साथ फिलिंग कर दूंगी। इस तरीके से आप प्लांट तैयार कर सकते हैं। ये प्लांट भी आप जब नर्सरी से लाते हैं तो फ्रेंड्स आप जानते ही हैं कि इसका रेट क्या है। जो प्लांट लगाते हैं या जो नर्सरी से लाते हैं वो फ्रेंड्स हमारे सभी जानते हैं कि प्लांट्स तो देखिए सभी महंगे मिलते हैं, लेकिन अपना अपना शौक होता है। अब जो ये प्लांट है, ये सारी देखिए तुलसी हैं और ये सारी मैंने नर्सरी वाले भाई से ली थी क्योंकि मेरे पास ऑलरेडी बहुत सारी तुलसी है, लेकिन तुलसी का प्लांट लगाना मुझे बहुत अच्छा लगता है, इसीलिए मैं हमेशा ज़्यादातर तुलसी के प्लांट को अपने गार्डन में रखती हूँ। तुलसी से कुछ मुझे ज़्यादा ही लगाव है। तो इस तरीके से आप देखिए मेरे पास सेरामिक पॉट है, इसमें मैं अपनी तुलसा जी को लगा दूँगी।
आपके पास जो भी पॉट है आप उसमें लगाइए, बहुत ही आसानी से ये तुलसी इस समय जो है ग्रो हो जाती है। मैंने देखिए मेरे पास पहले भी काफ़ी अच्छी तुलसी थी जिसको मैंने आ, जब रूट बाउंड हो गई थी तो उसका भी मैंने वीडियो जो है शेयर किया है, तो चाहे तो आप उस मेरे चैनल पर जाकर देख सकते हैं। तो इस तरीके से मैं अपनी जो ये तुलसी है ना सभी को रिपोर्ट कर दूँगी। जो भी मेरे पास पॉट अभी खाली हैं उनमें सभी में मैं ये जो है तुलसी लगा दूँगी। किसी में एक जो छोटा पॉट है उसमें एक लग जाएगी, बाकी में मैं दो लगा सकते हैं आप। अगर आपके पास बड़ा पॉट है तो दो लगाइए। इसके बाद ये है हाइब्रिड विन का, जो कि मेरे पास तीन से चार कलर हो गए। अभी मैं आपको बस यही दिखाऊँगी क्योंकि रिपोर्टिंग मैंने की है, ये लगाया है, प्लांट कटिंग से तैयार किया था तो रिपोर्ट भी किया है। इसीलिए आज ज़्यादातर जो भी मेरे प्लांट्स मैंने जो ये वीडियो आपके साथ शेयर किया है सारा रिपोर्टिंग का है। सभी प्लांट्स जो है कटिंग से तैयार किए हुए हैं। मोस्टली जितने भी प्लांट है मैंने सभी कटिंग से तैयार किए हैं और जो मैं अभी कटिंग लगा रही हूँ वो भी आपके साथ इस वीडियो में शेयर कर रही हूँ। चाहे तो आप इनका की कटिंग अभी लगा सकते हैं, विनका की कटिंग बहुत आसानी से लग जाती है। इसमें बहुत सुंदर सुंदर फूल आते हैं। इसकी जो हाइट होती है ज़्यादा नहीं होती, जो एक नॉर्मल वाला होता है ना सदाबहार, वो थोड़ा हाइट में ज़्यादा होता है, ये छोटा होता है। अभी कुछ दिन पहले मैंने जो है वीडियो शेयर किया था, ये वृंदावन की तुलसी है और इसको भी मैंने रिपोर्ट किया था। रिपोर्टिंग की मैं वीडियो आपके साथ शेयर नहीं कर पाई, लेकिन इसमें मैंने एक क्लिप ऐड कर दिया है ताकि मैं आपको दिखा सकूँ। ये देखिए फ्रिज का टब था जो कि थोड़ा सा नीचे से टूट गया था, इसमें पानी निकलना शुरू हो गया था, तो मैंने सोचा कि मैं इसमें अपना कोई प्लांट लगा दूँ। नीचे मैंने इसमें जो है राइस हस्क लगा दिया है क्योंकि जिससे मिट्टी बाहर ना आए और इसका जो ड्रेनिंग सिस्टम है वो भी ठीक रहे। देखिए ये राइस हस्क है, ये बहुत अच्छा काम करता है। अगर आप इसको मिट्टी के साथ ऐड करते हैं तो लाइट लाइट करता है मिट्टी को। इसके बाद जितनी भी सूखी पत्तियाँ हों आपके पास, आप इस तरीके से नीचे पॉट में लगा दीजिए। उसके बाद मिट्टी फिल कर दीजिए, जब पानी डाल के छोड़ दीजिए, उसके बाद इसमें कोई भी प्लांट लगा दीजिए। यहाँ पर जो आप ये छोटी छोटी सी ये सैपलिंग देख रहे हैं, ये जरबेरा की है। मैंने अभी एक से डेढ़ महीने पहले सीड्स ग्रो किए थे, तो वही ये जरबेरा के हैं। बहुत अच्छे से अभी देखिए ग्रो कर रहे हैं। आगे का तो मैं बता नहीं सकती, टेम्परेचर के ऊपर डिपेंड करता है कि भाई छोटे प्लांट्स हैं। इसके बाद है एलोवेरा। एलोवेरा बहुत ही अच्छा प्लांट है, एक बहुत ही अच्छा प्लांट्स के लिए इंसेक्टिसाइड का भी काम करता है और आपके फेस के लिए भी बहुत अच्छा है। तो इसको भी आप बिना सोचे समझे अपने गार्डन में ऐड कर सकते हैं। इसके बाद है कोचिया। कोचिया देखने में बहुत ही सुंदर एवरग्रीन प्लांट है। ये मतलब कि अभी गर्मियों में बहुत तेज़ी से चलता है, लेकिन सर्दियों में ये प्लांट बिल्कुल ख़त्म हो जाता है। एवरग्रीन का मतलब है कि जब तक ये प्लांट आपके गार्डन में रहेगा ये हरा।